आमजन को कोरोना वायरस संक्रमण के बारे में जागरूक करने और इसके खतरे से आगाह करने में आरोग्य सेतु ऐप बड़ी भूमिका निभा रहा है। इसके चलते कोरोना संबंधी जानकारी प्राप्त करने के लिए लोगों को ये ऐप काफ़ी पसंद आ रहा है। जयपुर में करीब 12 लाख लोग इस ऐप को डाउनलोड कर चुके हैं। इसके बारे में और अधिक जानकारी के लिए सूचना प्रौद्योगिकी और संचार विभाग के निदेशक ऋतेश कुमार से बातचीत की हमारे संवाददाता मनीष कुमार शर्मा ने। पेश है एक रिपोर्ट।
खुद का विजुअल भी ले लेना। आरोग्य सेतु चला। कोरोना महामारी के दौर में आम जन को कोरोना के प्रति जो है जागरूक करने के लिए केंद्र सरकार की ओर से आरोग्य सेतु ऐप लॉन्च किया गया है। इस ऐप के जरिए आप जो है अपने 500 मीटर से लेकर 10 किलोमीटर तक के दायरे में यदि कोई व्यक्ति संक्रमित है तो उसके बारे में जानकारी और अपडेट्स हासिल कर सकते हैं। इस समय हमारे साथ मौजूद हैं सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग के उपनिदेशक रितेश कुमार शर्मा। आइए उनसे जानते हैं कि किस तरह से ये ऐप लोगों की जीवन शैली को जो है सो कोरोना के संक्रमण से बचाव में उपयोगी साबित हो सकता है। हाँ सर।
दो गज दूरी मास्क ज़रूरी का जो कोरोना संक्रमण काल है, संकट काल है, इसमें आम आदमी को कोविड नाइन्टीन बीमारी के बारे में सूचित करने के लिए और शिक्षित करने के लिए भारत सरकार के द्वारा आरोग्य सेतु नाम से एक ऐप बनाई गई है। ये बहुत ही आसान ऐप है जिसको हम गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। ये ऐप जब हम अपने फ़ोन में डाउनलोड करते हैं तो इसके द्वारा कुछ सेल्फ असेसमेंट भी कुछ क्वेश्चंस होते हैं। इन सेल्फ असेसमेंट क्वेश्चन का आंसर देकर के व्यक्ति अपने खुद के स्टेटस के बारे में मालूम कर सकता है कि उसे कोविड नाइन्टीन की बीमारी तो नहीं है। इसी प्रकार इसमें कुछ एफ ए क्यूज़ भी हैं जो कि कोरोना से संबंधित कुछ जो जिज्ञासा हैं उनके जवाब भी इसमें मिलते हैं। ये ऐप जो है मेडिकल डिपार्टमेंट की आई सी एम आर पोर्टल से जुड़ा हुआ है और रियल टाइम इसमें अपडेट मिलते हैं। जयपुर ज़िले में लगभग 12 लाख लोगों द्वारा इसको अपने फ़ोन्स में डाउनलोड किया हुआ है। भारत सरकार की एडवाइजरी के अनुसार सभी व्यक्तियों को अपने फ़ोन में इस ऐप को रखना चाहिए। जयपुर ज़िले के लगभग साढ़े आठ लाख लोगों द्वारा सेल्फ असेसमेंट का इसे फ़ायदा लिया है और अपनी स्थिति के बारे में जाना है। यह ऐप अगर आप अपने फ़ोन में ब्लूटूथ और लोकेशन को ऑन रखते हैं तो आपके 500 मीटर से 10 किलोमीटर के दायरे में अगर कोई व्यक्ति पॉजिटिव मिलता है तो उसका अलर्ट आपके फ़ोन पे भेजता है, जिससे अलर्ट की सहायता से आप भी सतर्क हो सकते हैं कि आस, आपके आसपास कोई पॉजिटिव साइन वाला व्यक्ति है और उसकी सूचना आपको मिल जाती है। इस प्रकार से ये ऐप एक बहुत ही उपयोगी सिद्ध हो रही है और आपको कोविड नाइन्टीन के बारे में सूचनाएँ देती है।
तो इस तरह आप जान सकते हैं कि ये ऐप किस तरह से जो है आप लोगों को जागरूक करने के लिए लॉन्च की गई है। जयपुर से मनीष कुमार शर्मा, DD न्यूज़। का विजुअल भी।